तो यार हम लोग human evolution के थर्ड वीडियो के पार्ट टू के ऊपर आ चुके हैं, जहां हम लोग ऑस्ट्रेलोपिथेकस के ऊपर डिस्कस करेंगे। इसको जानने के लिए ना आपको सबसे पहले वर्ल्ड मैप को अच्छे से समझना होगा। तो जो स्क्रीन पर आज रखा है वो वर्ल्ड मैप है, जहां पर मैंने अफ्रीका को रेड कलर और ऑस्ट्रेलिया को ग्रीन कलर से मार्क कर रखा है, ठीक है। अब उसी वर्ल्ड मैप को हमने यहाँ पर कुछ हिस्से को उठा लिया, ऑस्ट्रेलिया को शिफ्ट कर दिया, अफ्रीका को यहाँ रख दिया, ठीक है। और यहाँ पर एक लड़का खड़ा है जो कि एक हथियार पकड़ के लटका हुआ है, टाइटैनिक का पोज दे रहा है, ठीक है। ये मैंने इतना फिगर बनाया, अभी ये चीज़ देखो। अच्छा, अब ये जो ऑस्ट्रेलिया बन रखा है, ठीक है, ये कीवर्ड है ऑस्ट्रेलोपिथेकस का, ये डायग्राम किसका, ऑस्ट्रेलोपिथेकस का, ठीक है। ये जो इंसान है ये पकड़ के खड़ा है, है ना, और ये एक एप्पल को जो है खा रहा है, फ्रूट ईटर है, ऑस्ट्रेलोपिथेकस फ्रूट ईटर है, ठीक है। ये और क्या पकड़ा हुआ है इसने, एक आ, अपना हथियार पकड़ा जहाँ ये स्टोन लगा है, ठीक है। तो स्टोन वेपन हंटर है, मारता है अपनी प्रोटेक्शन के लिए, पर खाता सिर्फ फ्रूट है, ठीक है, एकदम शुद्ध शाकाहारी। अच्छा, ये अपने दोनों पैर पे खड़ा है कि नहीं, है ना, टाइटेनिक का पोज मारा है, दोनों पैर पे खड़ा है, तो walk upright, Australopithecus walk upright, ठीक है। टांगे कितनी है, जरा टांगे को गिनो, वन टू, तो टू मिलियन ईयर अगो, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखो ये कहाँ पे खड़ा हुआ है, ये हमारे अफ्रीका के ईस्टर्न बॉर्डर पे खड़ा हुआ है, ठीक है। North south east west, Africa के ईस्टर्न पार्ट पर ये खड़ा हुआ है, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलोपिथेकस कहाँ पाए गए थे, अफ्रीका के ईस्टर्न पार्ट में ग्रासलैंड पे, ये घासें बनी हुई ना, तो ग्रासलैंड में पाए गए थे, ठीक है। Two million year ago Australopithecus probably live in eastern African grassland, ठीक है, इतनी चीज़ क्लियर है। अब क्या होता है, ये वन है, ये टू है, इसके बाद थ्री आता है, इसके बाद फोर आता है। फोर को मैंने बड़ा बनाया है क्योंकि इसका दो पार्ट है। क्या पहले ये देखो, थ्री टू फोर, तो three to four million year ago क्या है अभी बताता हूँ। फोर का दो पार्ट मैंने बताया, तो पहला part three to four million year ago, दूसरा पार्ट कि जो ये ऑस्ट्रेलोपिथेकस है ये चार फीट से छोटा ही पाया जाएगा, या तो चार फीट या तो चार फीट से छोटा पाया जाएगा, ठीक है, इतनी चीज़ क्लियर है। अब दूसरा क्या है, three to four year year million year ago ये जो है पाए जाते थे। क्या पाए जाते थे ये देखो, तो ये जो हड्डियां हैं ना, ये फॉसिल फ्यूल रिप्रेजेंट करता है, फॉसिल रिप्रेजेंट करता है, है ना। ये यू शेप की है, ये टी शेप की है, तो यू से यूथोपिया, टी से टांजानिया, ठीक है। तो यूथोपिया और टांजानिया के अंदर फॉसिल्स पाए गए थे three to four million year ago, जो कि ह्यूमंस की तरह थे। देखो मैन लाइक है ना, है ना। तो ये क्या रिप्रेजेंट करता है, ये रिवील करता है कि मौजूदगी, है ना, human evolution की मौजूदगी, यानी वहाँ पर मैन लाइक कोई था जिनकी हड्डियों का फॉसिल्स हमें पाए गए। कहाँ पे, यूथोपिया और टांजानिया में। तो ये देखो, यूथोपिया और Tanzania, few fossils of man like bone discovered in Ethiopia and Tanzania, ठीक है। अच्छा अच्छा मैन लाइक बोन है जैसे कि हम लोग ये देख रहे हैं, है ना। ये क्या रिवील करता है कि three to four million year ago primates जो कि ईस्टर्न अफ्रीका में पाए जाते थे, कहाँ पर है, ईस्टर्न कोस्ट पे है, ठीक है। तो ये जो हड्डियाँ हैं, ये हड्डियाँ रिप्रेजेंट करती हैं कि प्राइमेट्स, प्राइमेट्स के अंदर ही आता है हमारा ऑस्ट्रेलोपिथिकस, ramapithecus, dryopithecus, सारे जितने हैं पूरा ह्यूमन तक सब प्राइमेट्स के अंदर आते हैं, ठीक है। तो किस तरह का भी, किसी भी तरह का प्राइमेट पाया जाता है ये NCERT ने लिख रखा है, या और ये प्राइमेट कौन सा है NCERT ने क्लियर नहीं किया है, लेकिन लेकिन उसने हिंट दे रखा है वो प्राइमेट क्लोज रिलेशन है ऑस्ट्रेलोपिथेकस के, ठीक है। ये बहुत कंफ्यूजिंग है, है ना। यहाँ पे कॉन्सेप्ट है, कोई ट्रिक नहीं है, कॉन्सेप्ट है क्या कि जो फॉसिल्स टांजानिया और यूथोपिया में पाए गए थे वो three to four million year ago ज़रूर थे, है ना, वो प्राइमेट्स के फॉसिल थे, ठीक है। और वो प्राइमेट्स जो है ऑस्ट्रेलोपिथेकस की तरह था लगभग, है ना। अगर निन्यानवे परसेंट क्वेश्चन जो है ना आपको यहाँ पे जो प्राइमेट है उसको ऑस्ट्रेलोपिथेकस मान के ही आंसर करना है, है ना। ऐसा कोई केस आता ही नहीं है, ऐसा कोई क्वेश्चन अभी तक बनाया नहीं है, ठीक है। हो सकता है कहीं एक आध गिने चुने बन गए हो आउट ऑफ NCERT, लेकिन इन दोनों को एक मान के चला गया कि जो प्राइमेट इथोपिया और टांजानिया में पाए गए थे, जिनकी फॉसिल पाई गई थी, वो ऑस्ट्रेलोपिथेकस ही है, ऐसा माना जाता है। अच्छा, तो हमारी इतनी चीज़ क्लियर हो गई। सबसे पहले क्या, ऑस्ट्रेलोपिथेकस फ्रूट ईटर था, walk upright two million year ago, दो मिलियन ईयर अगो ऑस्ट्रेलोपिथेकस पाए गए थे। किसी प्राइमेट्स की जो कि माना जाता ऑस्ट्रेलोपिथेकस, उसका फॉसिल पाया गया था three to four million year ago, ये जिंदा पाए गए थे हमारे दो मिलियन ईयर अगो, ठीक है। Grassland of eastern African grassland में ये पाए गए थे, अपराइट जो है ये रहते हैं, ठीक है। तो three to four million year ago इनके फॉसिल्स पाए गए। कहाँ पाए गए, यूथोपिया और टांजानिया में पाए गए। किस चीज़ का रिवील करता है कि ये एक प्राइमेट है, है ना, यहाँ पर प्राइमेट्स रहते थे कभी। They were probably not taller than four feet, ये फोर रिप्रेजेंट करता है, फोर दो चीज़ रिप्रेजेंट करता था, फोर फीट से छोटे हैं, तीन से चार मिलियन ईयर अगो है। अच्छा, इतनी चीज़ क्लियर है। अब जो मैंने बताया कि ये जो प्राइमेट्स है, है ना, ये जो प्राइमेट्स है, man like primate walk found in the eastern African in three to four million year ago, इस लाइन से NCERT ने एक और चीज़ क्या समझाई है कि यहाँ पर जो प्राइमेट पाए गए थे ना, वो ह्यूमंस की तरह थे, मैन लाइक थे, यानी कि अफ्रीका से ही, ईस्टर्न अफ्रीका से ही human evolution स्टार्ट हुआ था। ये एक एक्स्ट्रा पॉइंट है, स्टार पॉइंट है, जिसका हिंट NCERT ने दे रखा है, बट इसको जो है पूछा भी जाता है, ऐसी बात नहीं, पूछा भी जाता है। और NCERT ने हिंट दे रखा है दे रखा है इसी को कहते हैं NCERT सेंट्रिक, जिसको लोग कहते हैं out of N C E R T answer question आ गया, ठीक है। तो यही पॉइंट रहते हैं। human evolution कहाँ स्टार्ट हुआ था? ईस्टर्न अफ्रीका के अंदर स्टार्ट हुआ था, ठीक है। होप करते हैं कि ये लर्न हुआ होगा। ये बहुत ज़्यादा टेक्निकल था, बहुत ज़्यादा लॉजिकल था, है ना। जितना हो सके मैंने समझा भी दिया, याद हुआ तो अच्छी बात है, नहीं तो आपका गुड लक, ठीक है। ओके, मेरा नाम है इकरार अहमद और आप देख रहे हैं faintediq.